जहिन नमस्कार साथ हूं फिर से स्वागत है आप सोको हमारे एक नई वीडियो में दोस्तो इस वीडियो में हम आप सोको बताने वाले हैं जितने भी कैने दोस्तो वियर सब ट्रेट्समेंट स्वीपर के लिए अपलाई के थे उसका फाइनली दोस्तो डोकुमेंट वैरिफिक लेकर जानी है वो भी दोस्तों हम आपको इस वीडियो में सारा information देने वाले हैं जितने भी candidate का दोस्तों आने वाले time में आपका document verification चलने वाली है ओ दोस्तों candidate हमारी इस youtube प्रिट्व चनल को सस्क्राइब करके जो डत लीजेगा इस चनल के माझेम से दोस्तों हम आपको हरी तरग की इंफोर्मिशन देता रहता हूं फ़ली दोस्तों सबसे पहले हम आपको बात कर लेते हैं जितने भी स्वीपर केनिडेट हैं ध्यान दीजेगा नमबर वन में दोस्तों आपको एड्मिट कार्ड लेकर जानी है जो दोस्तों आपका एड्मिट कार्ड निकला होगा और अफिर ब्लेक और वाइट कुछ भी लेकर आप जा सकते हैं साथ में दोस्तो नमबर 2 में बात करें तो आपके पास एक ID proof होनी चाहिए voter card, आधार card, pen card, कुछ भी चलेगा आपके पास दोस्तो एक ID proof होनी चाहिए और थर्ड में बात करें दोस्तो आपके पास एक class certificate होनी चाहिए दोस्तो आप जिस भी category से हैं चाहिए आप EWS हैं, ST, SC, OVC, general के लिए दोस्तो कोई भी का certificate मांगा नहीं जाता है आप दोस्तो OVC candidate हैं तो आपके पास non criminal certificate होनी चाहिए और दोस्तो चीन साल से ज़्यादा पुराना अगर आपके certificate है तो वह valid नहीं होगा तिन साल के अंदर है तो दोस्तो वह valid होगा वह चल जाएगा दोस्तो बात करें जितने भी candidate स्वीपर के लिए अपलाई किये हैं उसका दोस्तो experience certificate मांगा जाता है experience certificate दोस्तो वह आपके होनी चाहिए आप experience certificate जहां से भी बनवाए होंगे दोस्तो वह valid certificate होनी चाहिए फरजी नहीं होनी चाहिए कि दोस्तो जहां से भी आप बनवाए है अगर जिस जगह से जिस सेंटर से आपने experience certificate को बनवाए है बाद में दोस्तो document अगर दोस्तो BSF के तरफ से कोई भी जांच करवाए जाए अगर वहाँ पर घ्रार कुछ दोस्तो आपको रद किया जाएगा बाद में दोस्तो आपको प्रोब्लम हो सकती है इसलिए आप जहां से भी experience certificate बनवाए दोस्तो आप वहाँ पर पहले देख लिजिए कि वेरेड है आप भी नहीं है तेवी दोस्तो आप वहाँ से बनवाए ये और दोस्तो अंटर में बता देते हैं आपके पास 10 और 12 की दोस्तो ओरजिनल मार्स की तो passing certificate दोस्तो सारा कुछ होनी चाहिए और परतेक का दोस्तो आप दो दो जेर्क्स कोपी करवा लिजीगा और दोस्तो परतेक में आप self-attested आने दोस्तो खुद का signature और जिस दिन का आप डोक्मेंट भेरिविकेशन होआ उज दिन का दूस्तो आपको date वहांपर mention करणी होगी दोस्तो आप यहांपर mention ने की लिए का सेंट्र में जाने के बाद आराम से mention कर सकते हैं और बाकिस दोस्तो आपको चार फोटोग्राफ लेकर जानी है दोस्तो हो सकता है कि आपका एक फ इमें तब तक लिजाहीं, जय भारत